Hello friends, I am Nisha Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। तो Aaj Nisha ki rasoi में banane ja rahe hain खूब सारे वेजिटेबल से वेजिटेबल सूप, जो कि बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होगा। बीमार अगर इसे पिएंगे तो उठकर खड़े हो जाएंगे, इतना हेल्दी और ये टेस्टी सूप है। बस आपको मज़ा आने वाला है इस सूप को पीकर। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो जो भी आपके पास हरी सब्जियां हैं आप वो ले लीजिए, ज़रूरी नहीं कि जो मैंने लिया है वही लेंगे। तो देखिए कितनी सारी वेजिटेबल।
चार चम्मच मक्के का दाना लिया है, दो टमाटर को कट कर लिया है, पांच लहसुन की कलियां, आधा इंच अदरक के टुकड़ों को बारीक कट कर लिया है, थोड़ी सी ग्रीन हरी प्याज की पत्तियां कट कर ली हैं, बीन्स है, गाजर है एक पूरी बड़ी सी, और आधी कटोरी मैंने यहाँ मटर ली है, दो प्याज को इसलिए बारीक कट कर लिया है, फूल गोभी के तीन चार फूलों को कट कर लिया, एक कप पत्ता गोभी है, शिमला मिर्च मैंने एक ली है। तो ये सारी वेजिटेबल्स को मैं यूज़ करूँगी। आप इसके अलावा आप चाहें तो मशरूम डाल सकते हैं, इसमें ब्रोकली डाल सकते हैं, जो आपके पास वेजिटेबल्स हैं वो डाल सकते हैं। और इसमें से जो कम करना चाहें, जो नहीं पसंद है वो भी कम कर सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो एक चम्मच डालते हैं कढ़ाई में बटर। आप ऑयल, घी कुछ भी ले सकते हैं जो आपको पसंद हो, जो आपके पास हो। और इसे हम हल्का सा गरम करेंगे और साथ ही साथ डाल देंगे यहाँ पर हम लहसुन और अदरक को। उसे हल्का सा कच्चापन दूर होने तक भूनना है, हमें कोई भी चीज़ों को लाल नहीं करना है फ्रेंड्स। और वेजिटेबल सूप इतना हेल्दी और टेस्टी होगा ना कि मज़ा आ जाएगा इसे पीने के बाद। ठंड में गरम-गरम सूप मिल जाए तो बस बात ही क्या है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो इस तरह से हमें प्याज और लहसुन को हम हल्का रोस्टेड कर लेंगे, मतलब इसका हल्का सा कलर चेंज करने तक, जैसे पिंक सा हो गया ना फ्रेंड्स, इस तरह करना था हमें। और इस तरह करने के बाद अब इसमें हम ऐड कर देंगे अपनी सब्जियां। तो यहाँ पे मैंने डाला गोभी, पत्ता गोभी, फूल गोभी और पत्ता गोभी, साथ ही डालेंगे मटर। मटर सीजन में आ रहे हैं तो उसे डाल के देखिएगा, बहुत टेस्टी लगता है सूप। और यहाँ डाला मैंने शिमला मिर्च। और जो सब्जी आपके पास नहीं है वो छोड़ भी सकते हैं, ऐसा नहीं है कि जो मैंने यूज़ किया है बस वही आपको डालना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको जो पसंद हो उस वो डालिएगा, जो है वो डालिएगा। इसमें से कोई भी सब्जी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। बीन्स डाल दिया, मक्के के दाने को डाल दिया, गाजर डाल दिया। मक्के के दाने इस थे मेरे पास तो मैंने यूज़ किया, क्योंकि उसका जो सूप में फ्लेवर आता है ना बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे इस तरह से हमें एक मिनट सारी सब्जियों को मीडियम फ्लेम पे बटर के साथ रोस्ट करना है, जिससे कि इसका टेस्ट और फ्लेवर उभर कर आएगा, बहुत अच्छा आने वाला है। बस मज़ा आने वाला है, जैसे रेस्टोरेंट में सूप मिलता है ना, पीते ही दिल खुश हो जाता है, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आएगा। और हल्का सा सब्जियाँ अपना पानी छोड़ दे तो यहाँ पर मैं डालूँगी थोड़ा सा नमक, जिससे कि सब्जियाँ थोड़ी सॉफ्ट हो जाएँ। तो एक से दो मिनट करीब हमें इस तरह से चलाते हुए सब्जियों को अच्छे से भूनना है मीडियम फ्लेम पे। और सब्जियों की खुशबू बहुत अच्छी आ रही है फ्रेंड्स, तो मैं बता नहीं सकती कि ये सूप इतना टेस्टी था, जिसे नहीं भी पसंद था ना मेरे घर में वो भी पिए हैं, उन्हें भी पसंद आया है। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा, फिर अपना ओपिनियन ज़रूर दीजिएगा मुझे कि ये सूप कैसा लगा। तो इस तरह से हमें रोस्ट करने के बाद अब इसमें डालना है एक लीटर पानी। देखिए मैं तो यहाँ पे पाँच से छः कटोरी बना रही हूँ, तो मैंने एक कटोरी का एक लीटर पानी लिया है। आप कम ज़्यादा भी थोड़ा कर सकते हैं, सब्जियाँ ज़्यादा भी ले सकते हैं, कम भी ले सकते हैं, पसंद आपकी है। जो सब्ज़ी आपको नहीं पसंद है उसे छोड़ भी सकते हैं। और यहाँ पे डाल देंगे हम टमाटर, क्योंकि टमाटर मैंने बाद में डाला है, क्योंकि जल्दी टमाटर सॉफ्ट हो जाते हैं। सब्जियाँ थोड़ी गाजर वाजर थोड़ा टाइम लगाती है, इसलिए मैंने दो मिनट उन्हें रोस्ट किया। टमाटर हम बाद में डालेंगे, इससे फ्लेवर भी अच्छा आता है, टेस्ट भी अच्छा आता है और हेल्दी भी है, तो कलर अच्छा आएगा। इस तरह से आप बाद में पानी डालने के बाद टमाटर डालें। फिर उसके बाद हमें डालना है यहाँ पे काली मिर्च, क्योंकि जब हम सूप बना रहे हैं वो हेल्दी भी करना है ना, तो इस तरह से काली मिर्च बहुत सी बीमारियों में फ़ायदेमंद होता है। और एक चम्मच काली मिर्च हमने डाल दी है कूट कर, जो आपके पास पाउडर है तो पाउडर डालिएगा। और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया, क्योंकि पहले भी नमक डाला था, तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच करीब मैंने नमक और डाल दिया है। और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देना है। अब उसके बाद इसे ढक के तीन से चार मिनट हम पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो ढक देते हैं फ्रेंड्स, चलिए इसे अब इसे पकने देते हैं तीन चार मिनट। और अच्छे से सब्ज़ी हमारी बॉईल हो जाएंगी, फिर उसके बाद हम चेक करते हैं। तो ये देखिए चार मिनट करीब हो गए हैं, सब्जियां कितनी अच्छे से बॉईल हो रही है ना। इनका जो फ्लेवर और टेस्ट है ना पूरे घर में महक गया है, इतना अच्छा इसका फ्लेवर आता है और खुशबू आती है। अब इसके बाद डालेंगे, रेस्टोरेंट स्टाइल बना रहे हैं तो एक तेज़पत्ता डालेंगे, दो चम्मच हम टमाटो केचप डालेंगे। इस तरह से मार्केट वाला जो फ्लेवर आता है ना सूप, वेजिटेबल सूप, उसमें ये सब चीज़ें पड़ी रहती है। अगर आपको सिंपल बनाना है तो नमक और काली मिर्च डालकर बना सकते हैं। और मार्केट जैसा है तो यहाँ पे दो चम्मच सोया सॉस डालेंगे, दो चम्मच मैंने टमाटर केचप डाला है। और उसके बाद डालेंगे यहाँ पे दो चम्मच विनीगर। विनीगर नहीं है तो उसके जगह आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं, एक नींबू का रस या आधा नींबू का रस, जितना खट्टा पसंद है, खट्टे के लिए डाला जाता है।
और दो चम्मच हम यहाँ पे ग्रीन चिली सॉस डालेंगे, क्योंकि हमें बिल्कुल मंचूरियन जैसा टेस्ट देना है इसमें। जैसे मार्केट में आता है सूप तो आ मिलता है उसका टेस्ट, या शादी पार्टी में जो सूप बनते हैं ना उसका स्वाद आता है, तो बस उसी तरह। अब उसे साइड में रखते हैं और साथ चल वो पकने देते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे हम डालते हैं कॉर्नफ्लोर, जो मार्केट में ना थोड़ी थिकनेस सी सूप में दिखती है, मतलब वो शाइन सी आती है और एक अच्छा सा स्वाद आता है। तो हम यहाँ पे कॉर्नफ्लोर डालेंगे। आप इसके जगह अगर नहीं है कॉर्नफ्लोर आपके पास तो आप अरारोट पाउडर भी डाल सकते हैं। तो हमें ज़्यादा नहीं डालना फ्रेंड्स, दो चम्मच इसके लिए बहुत है। एक लीटर पानी में दो चम्मच बहुत है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका एकदम पतला घोल तैयार कर लेंगे, क्योंकि घोल तैयार करना ज़रूरी है, क्योंकि हम ऐसे डालेंगे तो ये गिल्टी पड़ जाएंगे, तो इसका टेस्ट भी नहीं अच्छा आएगा और देखने में भी अच्छा नहीं लगेगा। तो अब यहाँ पर देखिए हमारे सूप में अच्छे से खौल आ ही रहा है, तो हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता सूप बनाने में। अब यहाँ डाल देंगे चीनी। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच चीनी डाला है। तो आप सोचोगे चीनी क्यों, तो मार्केट में जो सूप मिलते हैं ना फ्रेंड्स, में हल्की सी मिठास होती है, मगर आप घर पे बना रहे हो, नहीं मैंने चीनी डालने का मत डालिए। और यहाँ पर आधा चम्मच डालना है काली मिर्च। उसके बाद डालना है यहाँ पर जो हमने कॉर्नफ्लोर को घोल के रखा है, बस इस तरह से डालकर कॉर्नफ्लोर डालने के बाद हमें दो मिनट और पकाना है सूप, हमारा सूप रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए दो मिनट बस हमें और पकाना है, क्योंकि जो कॉर्नफ्लोर का कच्चापन हमारे सूप में नहीं आए। अगर आपको थोड़ी सी थिकनेस चाहिए, ज़्यादा देर पकाएंगे तो हमारा जो सूप है वो गाढ़ा गाढ़ा सा हो जाएगा, क्योंकि कॉर्नफ्लोर एक बाइंडिंग का काम करता है। और यहाँ पे हरी धनिया और हरे प्याज की पत्तियाँ मैंने डाल दिया है। गैस का फ्लेम बंद कर दिया, हमारा सूप तैयार हो गया है। अगर आपको थोड़ा मोटा सा सूप चाहिए तो थोड़ी देर दो मिनट और पका लीजिएगा, तो ये थोड़ा और गाढ़ा हो जाएगा। गाढ़ा करना है सूप तो दो मिनट और पकाइए, मतलब चार मिनट पकाइए। हमने तो सिर्फ दो मिनट पकाया क्योंकि हमें गाढ़ा सूप नहीं चाहिए, बस इसी टेक्सचर में सूप चाहिए था। तो हमारा सूप रेडी है। तो चलिए इसे फटाफट सर्व कर लेते हैं। गर्मा गर्म सूप ठंडियों में पीजिए, बहुत मज़ा आएगा और इतना हेल्दी और टेस्ट। कोई व्यक्ति बीमार है, घर में कोई सदस्य ऐसा है जो खाना पीना नहीं खा रहा है, उसको किसी चीज़ का स्वाद नहीं अच्छा लग रहा है, तो बीमारी में नहीं अच्छा लगता है, तो ये सूप बना के दीजिए। आप एक की जगह दो कटोरी वो पी जाएंगे, इतना टेस्टी होगा। और ये देखिए हमारा सूप रेडी है, बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल मार्केट वाला लुक और टेस्ट बिल्कुल वही है। तो रेस्टोरेंट स्टाइल ये सूप, वेजिटेबल सूप बनाइएगा फ्रेंड्स। और वीडियो अच्छी लगे, पसंद आए मेरी वीडियो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। फ्रेंड्स फैमिली हो, सोशल मीडिया हो, मेरे चैनल, मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो फ्रेंड्स प्लीज़ सपोर्ट मी, आप सबके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Thanks for watching this video.